नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए Sunday Comment Box में, जहां हम आपके पूछे गए जरूरी सवालों के जवाब देने की, आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करते हैं। तो चलिए गाइस, ज्यादा बातें ना करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं। First question, Priyanka Sodhi, sir मेरा रैबिट प्रेग्नेंट है पर वो खाना कम खाती है और मोटी हो गई है, तो मुझे क्या करना चाहिए? नेस्टिंग भी नहीं करती है, प्लीज रिप्लाई सर। तो देखिए, जब मादा खरगोश का प्रेगनेंसी पीरियड पूरी होने के कगार पर होगा तब वो नेस्टिंग भी करेगी और बच्चे भी डिलीवर करेगी। उसके लिए आपको जरा भी टेंशन नहीं लेना है। बस आप उसको ज़्यादा से ज़्यादा एकांत माहौल ही प्रोवाइड कराने की कोशिश करें, जिससे वो ज़्यादा डिस्टर्ब ना हो और अच्छे से खा पी सके और पैर लंबे करके सो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन, नकाश जी, सर मेरी फीमेल रैबिट ने चार बन्नी बेबीज दिए हैं, फीमेल को खाने में क्या दे कि ज़्यादा दूध पैदा करे? तो भाई मादा खरगोश को बच्चे देने के बाद क्या क्या चीज़ें खिलाना पिलाना चाहिए, इस टॉपिक पर मेरे चैनल पर वीडियोज हैं, Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख लीजिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। जिसमें मैंने खरगोश को क्या क्या चीज़ें खिलाना पिलाना चाहिए बताने के साथ साथ खाते हुए दिखाया भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, समर मातवा, हमारी फीमेल रैबिट प्रेग्नेंट है, उसका नेस्ट बॉक्स भी बना दिया है, क्या उसके बच्चे स्वस्थ होंगे? तो देखिए, आप प्रेग्नेंट खरगोश की अच्छे से केयर करें, अच्छे से देखभाल करें, जिससे वो प्रेगनेंसी पूरी हो जाने पर स्वस्थ बच्चों को जन्म दे। क्योंकि अगर आप प्रेग्नेंट खरगोश का अच्छे से देखभाल नहीं करेंगे तब उसके हेल्दी बच्चों को जन्म देने का चांस कम होता जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूपीएससी गोल, सर मेरे रैबिट के आंखों में चोट लग गई है, आंखों से पानी आ रहा है और सूज गया है, जिसके कारण वो आंख नहीं खोल पा रहा है, इसका बेहतर इलाज बताएं जल्दी प्लीज। तो देखिए, ऐसी कंडीशन में आपको तुरंत अपने आसपास के किसी अच्छे वेट डॉक्टर को उसे एक बार दिखाना जरूरी है, वरना अगर आप ज्यादा लापरवाही करेंगे या खुद से इलाज करने की कोशिश करेंगे तब उसकी प्रॉब्लम और भी ज्यादा बढ़ सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रोहित शर्मा, बच्चे देने के बाद दस दिन के अंदर बच्चे मर जाते हैं, फीमेल रैबिट की डिलीवरी के बाद मेल रैबिट को तीस से चालीस दिन लंबा रखने के बाद भी। तो देखिए, बच्चों के मरने के काफ़ी सारे रीजन होते हैं, बट जब आपकी मादा खरगोश बच्चों को जन्म दे दे तब आप बच्चों की अच्छे से केयर करें, उसको दोनों टाइम दूध पिलाने पर फोकस करें, जिससे उनको दोनों टाइम प्रॉपर तरीके से दूध मिलता रहे और वो हेल्दी रहे, फिर उनके मरने का चांस भी बिल्कुल ना के बराबर हो जाएगा। Next question, A D A M gamer, sir हम बिलेती खरगोश और देसला खरगोश को एक साथ रख सकते हैं, प्लीज रिप्लाई। तो इसका आंसर है यस, बट आपको उसके पहले दोनों की बॉन्डिंग करानी होगी, वरना नए होने पर दोनों आपस में फाइट बहुत ज्यादा करेंगे, फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। Next question, Bhupendra Chaudhary gaming, भाई मेरे पास देसी रैबिट है जो काटने को दौड़ता है, वह पहले ऐसा नहीं करता था। तो देखिए भाई, खरगोश के काटने के काफी सारे रीजन होते हैं, चाहे वो देसी खरगोश हो या फिर विदेशी, और खरगोश के काटने का क्या क्या रीजन होता है इस टॉपिक पर मेरे चैनल पर कई वीडियोज हैं, Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख लीजिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विपिन सेठ, हमारी फीमेल रैबिट ने नेस्टिंग कर ली है और अपना बाल भी निकाल लिया है, नौ से दस दिन हो गया है तो अभी तक उसने बच्चे नहीं दिया। तो देखिए, मादा खरगोश प्रेग्नेंट होने के बाद कभी भी नेस्टिंग करना स्टार्ट कर सकती है, उसके लिए आपको बहुत ज्यादा टेंशन नहीं लेना है। आप आप इकतीस से बत्तीस दिन का वेट कीजिए, अगर वो इतने दिन में बच्चे नहीं देती है तब आपको समझ जाना है कि वो प्रेग्नेंट ही नहीं है और वो फॉल्स प्रेगनेंसी का शिकार हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रभात सिंह, भाई मेरे खरगोश ने चार दिन पहले पांच बच्चों को जन्म दिया है, गर्मी के दिन क्या करें? तो भाई आप बच्चों को बहुत ज्यादा काटन यानी रुई वाली नेस्ट बॉक्स में ना रखें, और आप बच्चों को ऐसी जगह रखें जहां बहुत ज़्यादा ना तो गर्मी हो ना ही बहुत ज़्यादा ठंडी। आप बिल्कुल नॉर्मल जगह पर बच्चों को रखने की कोशिश करें, वरना अगर बच्चों को गर्मी लग गई तब बच्चे पीली पीली पोटी करने लगेंगे और फिर उनको बचाना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। Next question, Sanjeev Singh, sir मेरे खरगोश के रोए झड़ रहे हैं, प्लीज़ बताइए मैं क्या करूं। तो देखिए इस टॉपिक पर मेरे चैनल पर वीडियोज हैं, Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख लीजिए, आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। Next question, Darpan the dancer, भाई मेरी रैबिट बच्चे देने वाली है और वो सुस्त है तो क्या करें? Please take my question in Sunday comment box. तो देखिए आप उसके खाने पीने का ध्यान रखें और आप उसे ज़्यादा डिस्टर्ब ना करें, आप उस पर दूर से ही नज़र बनाए रखें। वो प्रेगनेंसी पूरी हो जाने पर बच्चों को जरूर डिलीवर कर देगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बापी मुर्मू, हमारा मादा रैबिट का बाल बहुत लंबा है तो क्या वो बच्चा देगी? तो इसका आंसर है यस, मादा खरगोश के बाल लंबे हो या छोटे, बच्चे देने में जरा भी रुकावट नहीं बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुंदरम सोना डांसर, मेरे khargosh ka baccha पंद्रह दिन का हो गया फिर भी आई नहीं खोला और फिर मर गया, ऐसा क्यों हुआ sir ji? Please reply sir ji. तो देखिए इसका सिर्फ एक ही रीजन हो सकता है कि आपका khargosh ka baccha काफी वीक और कमजोर रहा होगा, जिसकी वजह से उसे आंखें खोलने में दिक्कत हुई होगी, क्योंकि जो बच्चे काफी कमजोर और वीक होते हैं उनमें तमाम प्रकार की परेशानियां होती रहती हैं, वरना सभी नॉर्मल बच्चों की आंखें नौ से तेरह दिन के अंदर हंड्रेड परसेंट खुली ही जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रुन्नी कुमारी, बिना नर के मादा बच्चे कैसे देगी? तो इसका आंसर है बिल्कुल नहीं, बिना नर के मादा खरगोश कभी भी बच्चों को जन्म नहीं दे सकती है। बाकी आप खुद ही समझदार हैं। Next question, banded boy X Y, sir मुझे मेरे घर वाले बोल रहे हैं खरगोश घर में नहीं पालना चाहिए, खरगोश पनौती होते हैं, आप बोलिए क्या करूं? तो देखिए ऐसा बोलने वालों की सोच ही पनौती होती है, इसलिए आप जो ये सोचते हैं कि खरगोश पालना पनौती है तो आप उनकी बातों पर ज़्यादा गौर ना करें। खरगोश पालना किसी भी एंगल से पनौती नहीं होता है। आप कभी भी किसी भी टाइम और कभी भी खरगोश अडॉप्ट कर सकते हैं और पाल सकते हैं। खरगोश पालना हर तरीके से शुभ होता है। मेरे हिसाब से खरगोश पालना हमेशा शुभ रहता है। मैं तो आप लोगों को यही सजेस्ट करूंगा कि आप जो भी रैबिट प्रेमी हैं हमेशा रैबिट पाल सकते हैं। रैबिट पालने की वजह से कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है, बाकी आपकी मर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, शोएब मस्तोई, भाई मेरे फीमेल रैबिट मेल को मीटिंग करते हैं, भाई कंफर्म फीमेल उसने पहले भी बच्चे दिए हुए हैं, सर प्लीज रिप्लाई मी। तो देखिए भाई आप ऐसी उल्टी सीधी कमेंट करेंगे तो हम इसका रिप्लाई कैसे दे पाएंगे। फिलहाल अगर दोनों मीटिंग करते हैं और सक्सेसफुल मीटिंग नहीं होता है तब तब आप अपने नर खरगोश को चेंज करके दूसरे नर खरगोश से अपनी मादा खरगोश का मीटिंग करवाएं, वो प्रेग्नेंट भी होगी और बच्चे भी देगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, लव, सर मेरा रैबिट का बच्चा तीन दिन के बाद मर गया, इससे उसकी माँ को कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? तो देखिए जब माँ खरगोश को दूध पूरी तरह से जनरेट होता है और उसे पीने वाले बच्चे नहीं होते हैं तब माँ खरगोश को काफ़ी दिक्कतें होती है, बट वो चौबीस से अड़तालीस घंटे बाद धीरे धीरे खुद ही नॉर्मल होने लगती है। उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीतू यक्स भाई वाईटी, सर मेरे रैबिट घास थोड़ी कम खाते हैं और पानी भी नहीं पीते हैं, प्लीज़ रिप्लाई सर। तो भाई आप हमेशा अपने खरगोश के पास 80 से 85 परसेंट तक हरी घास और हे रखें, बाकी चीजें थोड़ा कम ही रखें लिटिल अमाउंट में, और हमेशा उसे पानी भी देकर रखें। वो भूख और प्यास लगने पर दोनों खाएंगे भी और पिएंगे भी, उसके लिए आपको जरा भी टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि गर्मी की वजह से खरगोश दिन के बजाय रात में ज्यादा खाना खाना पसंद करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूरज सिंह, मेरी मादा रैबिट वन मंथ की प्रेग्नेंट है एंड बच्चा नहीं दे रही है, क्या करें? तो भाई एक मादा खरगोश का प्रेगनेंसी पीरियड 31 से 32 दिन का होता है, इसलिए आप 32 दिन की प्रेगनेंसी पूरी होने का वेट करें, वो 100% बच्चों को डिलीवर जरूर करेगी अगर प्रेग्नेंट होगी तो। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुदम मेहर, मेरा रैबिट के पेट में खरोच है, क्या करूं? हल्दी देने पर बार बार चाट रही है, क्या करूं भैया बताओ, लेकिन अभी थोड़ा सूखा हुआ है। तो देखिए आप कुछ मत कीजिए, आप बस हल्दी और सरसों के तेल का लेप बनाकर तीन से चार बार दिन में लगाएं, उसे उसके चाटने से भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, वो धीरे धीरे हंड्रेड परसेंट नॉर्मल हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, शौकत शेख, ब्रो मेरा मेल रैबिट फाइव मंथ का है, वो मीटिंग नहीं करता है, क्या करें? तो भाई अभी आप तीन से चार महीने उसका मीटिंग ही ना करवाएं तो ज़्यादा बेटर रहेगा, फिर उसके बाद वो खुद ही मीटिंग करना स्टार्ट कर देगा, उसके लिए आपको जरा भी टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि एक एडल्ट रैबिट पूरी तरह से मीटिंग करने के लिए एट प्लस मंथ से लेकर टेन प्लस मंथ होने तक का टाइम लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्लासिक उत्कला, तीन महीने का खरगोश में मेल फीमेल कैसे पता करें? ओडिशा। तो देखिए जब खरगोश के बच्चे थ्री प्लस मंथ के हो जाते हैं तब उनमें हल्का हल्का आपको अंडकोश नजर आने लगता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। जब आपको इस तरह से दिखे तब आपको समझ जाना है कि एक मेल रैबिट है, और जब इस तरह से ना दिखकर इस तरीके से दिखे तब आपको समझ जाना है कि वो एक फीमेल यानी मादा खरगोश है। Next question, Kajal Sharma style, sir मेरे रैबिट वन मंथ के हो गए हैं, लेकिन उनकी माँ मर चुकी है, पर उनको बार बार लूज मोशन हो जाते हैं। मैं उनको खाने को दूध और घास के अलावा कुछ नहीं देती हूँ, फिर भी उनको लूज मोशन हो जाते हैं, क्या करूँ मैं? दूध भी बहुत कम पीते हैं, फिर भी वो बीमार हो जाते हैं, मैं बहुत परेशान हूँ, प्लीज़ रिप्लाई। तो देखिए बच्चों के लूज मोशन होने का कारण है कि आप उन्हें दूध बहुत ज़्यादा पिला रही हैं, आप उनको दूध थोड़ा कम पिलाइए और खाने पीने में भी आप उन्हें घास और नरम पत्तियां ही देने की कोशिश करें जिसको वो इजीली हजम कर सके, क्योंकि खरगोश के बच्चे हार्ड फूड हजम करने की कंडीशन में 35 से 40 दिन के पहले नहीं हो पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हंसी मजाक, सर मेरा बन्नी घास नहीं खाता है, सूंघ के रख देता है, मैं ताज़ा घास लाता हूँ रोज, वो बस रोटी खाने की कोशिश करता है, कैसे खिलाऊं घास उसे? तो देखिए भाई आप रोटी उसे टाइम टाइम पर ही बिल्कुल लिटिल अमाउंट में दीजिए या दीजिए ही मत, आप उसे ज़्यादा से ज़्यादा हरी घास और हे दीजिए और साथ में हरी पत्तियां, हरी सब्जियां, ड्राई फीड, पैलेट्स, ये सब चीज़ें भी देने की कोशिश कीजिए। धीरे धीरे वो भूख लगने पर खाना पीना सब कुछ स्टार्ट कर देगा, उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहित, मेरी मादा खरगोश बहुत अकेली रहती है और सोई रहती है और जहाँ भी बैठी होती है वहाँ पर खुरचने की कोशिश करती है, इसका मतलब क्या है? और खरगोश उससे दूर रहता है और जब पैर पसारने के लिए आती है तो उसका पेट बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है। तो भाई हो सकता है आपके बताने के हिसाब से आपकी मादा खरगोश प्रेग्नेंट हो, इसलिए आप उसे नर खरगोश से अलग रखें और उसका प्रेगनेंसी पीरियड पूरी होने का वेट करें। Next question, Durgesh Sharma Durgesh Sharma, hi sir, मैं आपका सब्सक्राइबर हूँ, मेरे खरगोश ने तली हुई मिर्चा खा लिया है तो उसको कुछ तो नहीं होगा, प्लीज सर रिप्लाई मी। तो भाई आप ऐसी चीजों को खाने से अपने खरगोश को हमेशा बचाएं और जब उसने खा ही लिया है तब आप उसे ज्यादा से ज्यादा पानी पिलाएं जिससे कि वो इजीली उसे हजम कर सके और उसे कोई भी प्रॉब्लम या उसके पेट में जलन वगैरह ना हो, वरना पानी की कमी हो जाने पर भी प्रॉब्लम हो सकता है। और आप उसे थोड़ा हरी पत्तियां वगैरह ज्यादा खिलाएं जिससे वो जल्दी से जल्दी रिकवर हो सके। Next question, DP girl, female rabbit female rabbit पर चढ़ती है क्या? तो इसका आंसर है नहीं, बट जब दो मादा खरगोश एक साथ रहती हैं और उनमें से कोई हीट पर होती है तब वो ऐसी उल जुलूल हरकतें करने लगती है, उसके लिए आपको जरा भी टेंशन नहीं लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोस एम के, खरगोश का घोंसला में पानी घुस गई है, क्या बच्चा सेफ रहेगा? तो इसका आंसर है बिल्कुल नहीं। जहां बच्चे रहते हैं अगर वहां पानी पहुंच गया है तब आपको बच्चों को वहां से दूर रखना है, वरना प्रॉब्लम हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुलदीप अलावा, भाई खरगोश को मिर्ची के पत्ते खिला सकते हैं कि नहीं, प्लीज रिप्लाई। तो इसका आंसर है यस, अगर खरगोश मिर्ची के पत्ते खाते हैं तो आप उसे लिटिल अमाउंट में खिला सकते हैं, नो प्रॉब्लम। बट मेरा एक भी खरगोश मिर्ची का पत्ता खाना पसंद नहीं करता है, इसलिए मैं कभी भी नहीं खिलाता हूँ। आप खुद ही अपने अकॉर्डिंग देख लीजिए। और गाइस जिन जिन रैबिट लवर भाई बहन के कमेंट का रिप्लाई नहीं मिल पाया है, मैं कल उन सभी के कमेंट को पिक करके Sunday comment box part two यानी Monday Reply Box में रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूंगा। और गाइस वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए गाइस मिलते हैं कल Monday Reply Box में, तब तक के लिए जय हिंद।